Hello students, welcome back to Chemical Crafter. हमारा क्लास 11th का chapter number 2 that is structure of atom चल रहा है और जो आज का पार्ट है वीडियो का ये है पार्ट 18 उसी चैप्टर का। तो चलिए हम देखते हैं हमारा आज का टॉपिक जो है explanation of line spectrum of hydrogen. आपको याद होगा स्टूडेंट्स, हमने line spectrum of hydrogen atom बहुत अच्छे से स्टडी करा था। इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस उसके अंदर कैसे कैसी होती हैं हमने ये बहुत अच्छे से देखा था और हमने यहाँ पे उसकी नेमिंग करी थी जो डिफरेंट डिफरेंट उसकी लाइंस आती हैं। यहाँ पे आपको याद होगा लाइमन सीरीज, जैसे Balmer series, Paschen series, Brackett, Pfund series, Humphrey series. हमने ये चीज़ें बहुत अच्छे से देखी थी। और अब हम आज यहाँ पे हमारे साइंटिस्ट बोहर ने जो हमें मॉडल दिया था हाइड्रोजन एटम का, उसके विद रिस्पेक्ट टू हम यहाँ पे क्वांटिटेटिवली लाइन स्पेक्ट्रम को स्टडी करेंगे। तो चलिए अब हम देखते हैं इसमें हमारे क्या क्या पॉइंट्स हैं। यहाँ पे हमें पता है कि जो एनर्जी जो होती है वो एब्जॉर्ब होगी अगर यहाँ पे ELECTRON मूव करेगा कहाँ से, ऑर्बिट जो होगा हमारा smaller principal number that is to the orbit of higher principal quantum number. कहने का मतलब कि जैसे स्मॉलर, जैसे n is equal to 2 हो गया, यहाँ से मूव करके वो हायर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर जैसे n is equal to 5 पे चला गया। ये हमारा क्या हुआ कि लोअर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, आपको पता है उसको हम n से डिनोट करते हैं। जो ये प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है हम इसको n से डिनोट करते हैं, हमने लास्ट वीडियो में भी स्टडी कर रहा है। और अगर ये लोअर से हायर की तरफ जाएगा उसको हम क्या बोलेंगे कि जो एनर्जी है वो एब्जॉर्ब हुई है। और अगर हमारा जो ELECTRON है वो हायर ऑर्बिट से, that is अगर हम n is equal to 5 से lower orbit that is n is equal to 2 पे जा रहा है, तो हम उसको क्या बोलेंगे कि जो एनर्जी है वो एमिट हुई है यहाँ पे। और जो दोनों का एनर्जी गैप होगा वो हम कैसे देंगे, delta E is equal to EF minus EI। यहाँ पे EF और EI का मतलब क्या है, यहाँ पे फाइनल ऑर्बिट और ये initial orbit. I stands for initial, F stands for final. तो अभी हमने जो बात देखी है उसको हम अभी और अच्छे से देख लेते हैं। यहाँ पे हमने क्या बोला है कि जो हमारी एनर्जी है यहाँ पे वो हम कब बोलेंगे कि वो एब्जॉर्ब्ड हुई है, जब हमारा जो ELECTRON है जैसे n is equal to 2 से वो चला गया n is equal to 5 पे, स्मॉलर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से हायर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर पे चला गया, हम उसको क्या बोलेंगे कि जो एनर्जी है वो एब्जॉर्ब्ड हुई है। अगर हमारा ELECTRON अगर n is equal to 5 से हायर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से छोटे क्वांटम नंबर पे आ जाता है, n is equal to 1 पे कह लो इमेजिन, तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, जो हमारी एनर्जी है वो क्या हुई है, एमिटेड। हम उसको बोलेंगे हमारी एनर्जी जो है वो एमिट हो गई है, क्योंकि हमारा जो ELECTRON है वो हायर एनर्जी लेवल से छोटे वाले एनर्जी लेवल पर आ गया है।
तो चलिए अब हम देखते हैं। और इसका जो एनर्जी गैप जो होगा, हमने पहले भी देखा था, उस एनर्जी गैप को हम डेल्टा ई से डिनोट करते हैं और उसको हम कैसे देंगे, E F minus E I, that is E final, जो इस पे वो पहुंच गया है ऑर्बिट पे, और इनिशियल जहां से वो शुरू करा था। या तो आप बोल सकते हो कि ऊपर से नीचे जब वो आ रहा था, यहाँ से ऊपर से जब नीचे हमने 5 से 1 पे करा है ना, तो यहाँ पे इनिशियल क्या हो जाएगी 5, और फाइनल स्टेट उसकी कौन सी हो जाएगी 1 यहाँ पे। तो अगर यहाँ से वो ऊपर जा रहा है 1 से, अगर वो ऊपर जा रहा है 5 की स्टेट पे, तो हम क्या बोलेंगे कि यहाँ पे इनिशियल जो उसका ऑर्बिट है वो क्या है 1 है, और फाइनल जो हमारा ऑर्बिट है वो क्या है 5 है। तो आपको इससे और अच्छे से क्लियर हो गया होगा। फिर हमें पता है, हमने लास्ट टाइम हमने देखा था, हमारे साइंटिस्ट बोहर ने एनर्जी की जो हमें वैल्यू दी थी यहाँ पे एनर्जी लेवल की ELECTRON के, वो कैसे दी थी, E N is equal to minus R H into 1 upon N का स्क्वायर। और एन क्या है हमारे पास, principal quantum number, that is shell. ये कोई भी शेल हो सकती है, यहाँ पे n is equal to 1 2 3 so on. यहाँ पे ये हमने लास्ट टाइम बहुत अच्छे से चीजें देखी थी, n is equal to 3। तो यहाँ पे हमारे पास ये है, ये वाला हो गया इक्वेशन। और हमने अभी देखा कि जो हमारा delta E that is energy gap हम कैसे दे सकते हैं, E final minus E initial. यहाँ पे भी देखा ना पीछे हमने, ये देखो ये वाला। अब हम इन दोनों इक्वेशंस को अगर कंबाइन कर दें यहाँ पे, तो हम कैसे लिख सकते हैं इनको, चलिए अब हम करके देखते हैं इसको कैसे करते हैं। यहाँ पे हमें पता है delta E is equal to E final minus E initial, और साथ ही साथ हमें ये भी पता है कि जो हमारे साइंटिस्ट बोहर ने हमें जो एनर्जी दी थी उसकी वैल्यू क्या थी, E N is equal to minus R H। R H हमारा क्या है, रेडबर्ग कांस्टेंट, और इंटू 1 अपॉन एन का स्क्वायर। अब अगर हम इन दोनों इक्वेशंस को यहाँ पे कंबाइन कर दें तो हम कैसे लिख सकते हैं, that is delta E is equal to, अगर हम इसकी फॉर्म में लिखना चाहें इसको तो कैसे हो जाएगा, माइनस आर एच अपॉन यहाँ पे एन का स्क्वायर है। अगर हम फाइनल के रिगार्डिंग लिखने चाहें, यहाँ पे ई एन है ना, तो यहाँ पे एन यहाँ पर है, तो अगर हम यहाँ पे फाइनल ऑर्बिट के लिए लिखना चाहें तो यहाँ पे हम कैसे करेंगे चेंजेस, यहाँ पे आ जाएगा एन एफ का स्क्वायर। ये हमारा आ गया delta E is equal to final के लिए, और अब हम लिखेंगे यहाँ पे इनिशियल स्टेट के लिए, that is minus R H upon N initial state का यहाँ पे स्क्वायर। जो ये एन आई और एन एफ है हमारे पास, ये क्या है बच्चे, इनिशियल ऑर्बिट, ये वाला इनिशियल ऑर्बिट, और N F is final orbit, ये वाला है फाइनल ऑर्बिट।
यहाँ से हमारा डेल्टा ई की वैल्यू हम इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। और साथ ही साथ हमें पता है अगर हम FREQUENCY को अगर हम देना चाहें किसी भी एब्जॉर्प्शन और एमिशन जो हमारा फोटोन हो रहा है यहाँ पे, हम उसको कैसे दे सकते हैं, that is हमें पता है E is equal to क्या होता है, एच न्यू होता है। पर यहाँ पे हम क्या ले रहे हैं, डेल्टा ई, तो हम यहाँ पे FREQUENCY कैसे निकाल सकते हैं, that is delta E upon H करके निकाल सकते हैं। और डेल्टा ई हमारे पास पता है वैल्यू क्या है हमारी, it is equal to यहाँ पे RH upon H, इसको निकाल दिया हमने कॉमन, और अंदर हमारे पास क्या बच गया, that is N I का स्क्वायर माइनस 1 अपॉन NF का स्क्वायर। आप देखो आपको पता चला इससे कि नहीं कि मैंने कैसे लिखा। यहाँ पे डेल्टा ई है ना, ये वाली वैल्यू, इसको हमने यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दिया और एच जो था हमने कॉमन निकाल लिया बाहर, और RH भी यहाँ पे देखो दोनों में कॉमन थी चीजें यहाँ पे, और यहाँ पे इसको ब्रैकेट को ओपन करोगे माइनस माइनस क्या होता है, प्लस हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए मैंने ni को पहले लिख लिया क्योंकि इसके पास पॉजिटिव साइन है यहाँ पे, ठीक है, और ये नेगेटिव साइन है NF के पास, तो यहाँ पे मैंने इसको सेकंड वाली प्लेस पे लिख दिया, that is negative sign upon NF का स्क्वायर। ये इनिशियल ऑर्बिट और ये हमारा फाइनल ऑर्बिट। तो ये हमारी बन गई यहाँ पे इक्वेशन, जिससे हम क्या कैलकुलेट कर सकते हैं यहाँ पे, ये FREQUENCY, किसकी FREQUENCY है ये, जो फोटोन हमारा निकल रहा है ड्यूरिंग एब्जॉर्प्शन या फिर एमिशन के दौरान। हमें पता है साथ ही साथ कि हमारी जो RH that is Rydberg constant की जो वैल्यू है वो क्या होती है, हमने लास्ट टाइम भी इसको स्टडी किया था, that is RH is equal to 2.18 into 10 की पावर -18 जूल। और एच हमारे पास क्या है बच्चे, प्लैंक्स कांस्टेंट, ये हमें पता है, और इसकी वैल्यू कितनी होती है, 6.63 इंटू 10 की पावर -34 जूल सेकेंड। और ये जो हमारे पास 1 अपॉन NI square 1 upon NF का स्क्वायर, ये हम ऐसे ही लिख देंगे यहाँ पे। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, ये वाली जो है हमारे पास इसको सिंप्लीफाई करेंगे और हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा अब वो देखते हैं। यहाँ पे हमारे पास आंसर आ गया, यहाँ तक हम पहुंच गए थे ना वहां पे, तो हमारे पास इसको सॉल्व करके आया 3.29 इंटू 10 की पावर 15 इंटू 1 अपॉन NI का स्क्वायर माइनस 1 अपॉन NF का स्क्वायर हर्ट्स में हमारे पास ये वैल्यू आ गई, that is किसकी वैल्यू है, FREQUENCY की। तो यहाँ पे हमें FREQUENCY की वैल्यू पता चल गई, ये FREQUENCY का साइन है यहाँ पे, that is new. और अब हम देखते हैं अगर हमें वेव नंबर के टर्म्स में अगर हमें देखना हो तो हम कैसे इसको देंगे। हमें पता है वेव नंबर के बारे में क्या चीजें पता है हमें, आपको याद होगा हमने जब ड्यूरिंग हमारे 3-4 वीडियोस आप पहले की याद करो तो हमने काफी उसमें रिलेशंस देखे थे, FREQUENCY का रिलेशन, WAVELENGTH का रिलेशन, ये सब चीजें। तो हमारा क्या होता है, C nu bar is equal to frequency. Nu bar हमारे पास क्या होता है, it is a wave number.
और c क्या है हमारे पास, स्पीड ऑफ लाइट या वेलोसिटी, और न्यू हमारे पास क्या है, it is frequency. तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं वेव नंबर की value, that is nu bar is equal to nu upon c। यहाँ से हम इजीली निकाल सकते हैं। न्यू की हमने अभी भी वैल्यू निकाली है FREQUENCY की, तो उसको हम अगर डिवाइड कर देंगे सी से, हमारे पास वैल्यू आ जाएगी किसकी, वेव नंबर की। हमें पता है सी की वैल्यू क्या होती है, it is 3 into 10 की पावर 8 मीटर पर सेकेंड। यहाँ पे इसकी ये वैल्यू होती है। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं तो हमारी क्या वैल्यू आ जाएगी, अब हम वो देख लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या है हमारे पास, c की वैल्यू हमने यहाँ पे प्लेस कर दी है और हमारे पास जो वैल्यू आ गई इसको सॉल्व करके वो आई है 1.09677 इंटू 10 की पावर 7 इंटू 1 अपॉन ni का स्क्वायर माइनस 1 अपॉन NF का स्क्वायर पर मीटर। ये स्टूडेंट्स आपने वैल्यूज याद रखनी है क्योंकि न्यूमेरिकल्स जब आएंगे तो आपको ये बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे उसको सॉल्व करने में। और हमें एक और चीज याद रखनी है, अगर हमारे पास एब्जॉर्प्शन हो रहा है स्पेक्ट्रम में, यहाँ पे अगर एब्जॉर्प्शन हो रहा है तो यहाँ पे हमेशा NF की जो वैल्यू होगी that is final orbit की, वो हमेशा ज्यादा होगी NI के। मतलब अगर ऐसी चीज होगी तो जो ये वैल्यू होगी हमारी एनर्जी की यहाँ पे, उसकी क्या आएगी वैल्यू, पॉजिटिव, और उसका मतलब क्या हो जाएगा कि एनर्जी जो है हमारी क्या हुई है, वो एब्जॉर्ब्ड। सिमिलरली अगर हमारे पास यहाँ पे NI अगर बड़ा है NF से, तो यहाँ पे क्या सिग्निफाई करेगा कि एनर्जी जो है क्या हो रही है, रिलीज हो रही है। यहाँ पे एनर्जी जो है रिलीज हो रही है और ये जो वैल्यू आएगी हमारी एनर्जी की वो क्या आएगी, नेगेटिव वैल्यू आएगी। तो that is ये हमारे पास हुआ यहाँ पे एमिशन स्पेक्ट्रम, और जो ऊपर वाला ये मैंने आपको बताया था कि NF is greater than NI, ये वाला हुआ हमारा एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम। तो चलिए अभी हम देख लेते हैं और points. In case of absorption spectrum, वही जो मैंने आपको बताया कि NF की वैल्यू ज्यादा होगी NI से, तो हम क्या बोलेंगे कि एनर्जी जो है वो एब्जॉर्ब्ड हुई है। और एमिशन के केस में क्या होगा कि NI बड़ा होगा NF से और हम बोलेंगे कि एनर्जी जो है रिलीज हुई है और वो सिग्निफाई कर रहा है एमिशन स्पेक्ट्रम। अब यहाँ पे हमारे पास क्या है, जो स्पेक्ट्रल लाइन है हमारी हाइड्रोजन एटम की, चाहे वो एब्जॉर्प्शन शो कर रही है चाहे वो एमिशन स्पेक्ट्रम शो कर रही है, वो किसके साथ एसोसिएट होगी, कुछ पर्टिकुलर ट्रांजिशंस जो होंगी ELECTRON की हाइड्रोजन एटम की, उसके साथ ही वो एसोसिएट होगी। यहाँ पे जैसे अब हमारे पास ये लाइंस होती हैं, यहाँ पे ये ऑर्बिट्स की लाइंस है, ELECTRON अगर यहाँ से यहाँ जा रहा है, वहां से यहाँ जा रहा है, n is equal to 1, n is equal to 2, n is equal to 3, n is equal to 4। तो यहाँ पे क्या बोला है कि जो जहां पे ट्रांजिशन हो रही है वहां पे उसी के अकॉर्डिंग वो अपना क्या दिखाएगा, स्पेक्ट्रम दिखाएगा।
साथ ही साथ अगर हमारे पास large number of hydrogen atoms हैं, बहुत सारे, तो अलग अलग पॉसिबिलिटी होगी हमारी ट्रांजिशंस के ELECTRON की, अलग अलग चीजें हमें ऑब्जर्व करने को दिखेंगी। और उसी तरह से अगर ज्यादा ELECTRON है, अलग अलग ट्रांजिशंस शो कर रहे हैं, तो बच्चे हमें उतनी ही स्पेक्ट्रल लाइंस भी देखने को उसमें मिलेंगी। और जो ब्राइटनेस और इंटेंसिटी होगी हमारी स्पेक्ट्रल लाइंस की, वो किस चीज पे डिपेंड करेगी? ऑब्वियसली हमें पता है वो डिपेंड करेगी नंबर ऑफ फोटोन्स, हमारे पास कितने हैं फोटोन्स, उसके ड्यूरेशन में कितने वो एब्जॉर्ब हो रहे हैं, कितने वो एमिट हो रहे हैं, उनकी कितनी WAVELENGH के अकॉर्डिंग और FREQUENCY के अकॉर्डिंग। तो ये जो चीजें हैं ब्राइटनेस, इंटेंसिटी, ये हमें पता है ये हमारे फोटोन्स पे डिपेंड करती है, ठीक है। तो चलिए अब हमारा जो फॉर्मूला हमने जनरेट करा है उस पर हम एक न्यूमेरिकल देख लेते हैं, तो जिससे आपको और भी चीजें क्लियर हो जाएंगी। What are the frequency and wavelength, यहाँ पे पहले हम स्टेटमेंट देख लेते हैं। What are the frequency and wavelength of a photon emitted during a transition from n is equal to 5 state to n is equal to 2 state in the hydrogen atom। सबसे पहले हम देखते हैं हमें क्या क्या गिवन है। यहाँ पे हमें इन्होंने बता रखा है कि फोटोन ने एमिट करा है ट्रांजिशन के ड्यूरिंग, यहाँ पे क्या एमिट हुआ है, फोटोन एमिट हुआ है कहाँ कहाँ की स्टेट से, from n is equal to 5 से n is equal to 2 की स्टेट पर। तो यहाँ से आपको कुछ याद आ रहा होगा, मैं आपको यहाँ पे एक डायग्राम भी यहाँ दिखाती हूँ। हमारा जो लाइन स्पेक्ट्रम है हाइड्रोजन का, यहाँ पे उन्होंने बोला है ना कि यहाँ पे n is equal to 2 वाला जब आता है तो वो कौन सी होती है, बाल्मर सीरीज होती है, that is visible region में। तो हमें ये तो पता चल गया कि जो ट्रांजिशन हुई है यहाँ पे, that is from n is equal to 5 से और n is equal to 2, यहाँ पे इनिशियल हमारा 5 होगा और वो आया है 2 पे, that is final state हमारी कौन सी है, 2 पे। तो हमें डायग्राम देख के पता चल गया है जो हमारा लाइन स्पेक्ट्रम है यहाँ पे, that is जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन हुई है अभी हमने देखा जो, उससे पता चल रहा है कि जो ये हमारी जो ट्रांजिशन हुई है ये किस में दिखेगी हमें, विजिबल रीजन में। विजिबल रीजन में that is कौन सी वाली सीरीज बोलेंगे हम इसको बच्चे, बाल्मर सीरीज। और हमें साथ ही साथ हमें फॉर्मूला पता है that is delta E, हमें निकालनी है देखो FREQUENCY और WAVELENGH. तो सबसे पहले अगर हम ई, हमें वैल्यू पता होगी एनर्जी की value, that is delta E की वैल्यू पता होगी, तो हम उसके विद रिस्पेक्ट टू हम उसमें उसके FREQUENCY भी निकाल सकते हैं और WAVELENGH भी निकाल सकते हैं। तो चलिए पहले हम डेल्टा ई निकाल लेते हैं। यहाँ पे डेल्टा ई हमारे पास क्या है वैल्यू इसकी, that is Rydberg constant, that is 2.18 into 10 की पावर -18 जूल्स इंटू 1 अपॉन हमारा था N1 Ni का स्क्वायर, यहाँ पे था ना फॉर्मूले में Ni का स्क्वायर माइनस 1 अपॉन NF का स्क्वायर। तो यहाँ पे Ni क्या है, इनिशियल स्टेट हमारी क्या है, 1 अपॉन 5 का स्क्वायर माइनस 1 अपॉन 2 का स्क्वायर।
अब हम क्या करेंगे, इसका यहाँ पे इसको जो स्क्वायर है इसको सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पे 2.18 इंटू 10 की पावर -18 जूल, और हम इसको क्या करेंगे 1 अपॉन 5 5 25 माइनस 2 2 4। अब इसका एलसीएम ले लेंगे यहाँ पे और इसको सॉल्व करेंगे, that is 2.18 into 10 की पावर 18 जूल्स और 25 इंटू 4, ये हमारा एलसीएम के किसी भी टेबल पे नहीं आ रहा है, तो हम क्या करेंगे इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 100 और 25 4 ज़ा 100, 4 इंटू 25 ज़ा 100। अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे यहाँ पे। ये जो हमारा पार्ट बना that is 2.18 into 10 की power -18 joules into minus 21 upon 100। अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे और हमारे पास जो वैल्यू आ जाएगी वो किसकी आ जाएगी, that is delta E की वैल्यू। और वो कितनी आ रही है हमारी वैल्यू डेल्टा ई की, it is minus 4.58 into 10 की पावर -19 जूल्स। ये हमारी आ गई डेल्टा ई की वैल्यू। डेल्टा ई की वैल्यू हमें यहाँ पे कैलकुलेट हमने कर ली है। और यहाँ पे जो नेगेटिव साइन जो शो कर रहा है वो क्या दिखा रहा है यहाँ पे नेगेटिव साइन कि ये एमिशन स्पेक्ट्रम है। यहाँ पे कि जो नेगेटिव साइन है ये क्या दिखा रहा है, ये एमिशन एनर्जी है। यहाँ पे emission energy that is energy यहाँ पे क्या हुई है, रिलीज्ड हुई है। नेगेटिव साइन का मतलब ये है कि यहाँ पे जो है एनर्जी रिलीज्ड हुई है और ये एक एमिशन एनर्जी है। और अब हम FREQUENCY कैसे निकालेंगे, FREQUENCY का हमें फॉर्मूला पता है, that is nu is equal to delta E upon H। अब हम इसको यहाँ से डिवाइड कर देंगे, जो हमारी वैल्यू आई है इसको किससे करेंगे हम divide, that is Planck's constant की वैल्यू से। यहाँ पे क्या हो जाएगा 4 पॉइंट, आपको यहाँ पे नेगेटिव साइन लिखने की जरूरत नहीं है स्टूडेंट्स, क्योंकि हमें ये पता है कि नेगेटिव साइन हमने सिर्फ और सिर्फ क्यों लिखा है, क्योंकि यहाँ पे हमें पता चल रहा है कि जो एनर्जी जो यहाँ पर है वो रिलीज हो रही है और ये एमिशन एनर्जी है, तो एमिशन एनर्जी के साथ हमेशा ही नेगेटिव साइन आएगा। तो इसका सिग्निफिकेंस हमने एक्सप्लेन कर दिया यहाँ पे। तो यहाँ पे फर्दर आपको यहाँ पे नेगेटिव साइन यूज करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे हम वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कर देंगे और h की वैल्यू हमें पता है, it is 6.6 into 10 की पावर -34 जूल्स सेकेंड। अब हम इसको कैलकुलेट कर लेंगे। यहाँ पे इसको कैलकुलेट करके हमारे पास जो वैल्यू आई है वो आई है 6.91 इंटू 10 की पावर 14 हर्ट्स। हर्ट्स कैसे आया, जूल से जूल कट हो गया, यहाँ पे सेकंड है, ऊपर जाएगा क्या हो जाएगा पर सेकंड, और पर सेकंड को हम हर्ट्स भी लिख सकते हैं, या आप हर्ट्स लिख लो या फिर पर सेकंड लिख लो, दोनों सेम ही चीज है। ये हमारी आ गई यहाँ से FREQUENCY की वैल्यू। अब हमें यहाँ पे क्या कैलकुलेट करना है, WAVELENGTH. WAVELENGTH हमें पता है रिलेशन हमारा WAVELENGTH का, इसको मैं इरेज कर दूं यहाँ पे।
यहाँ पे हमें पता है WAVELENGTH का जो रिलेशन होता है that is c is equal to frequency into lambda, और यहाँ से लैम्डा किसकी इक्वल हो जाएगा, c upon nu. C हमें पता है that is velocity of light 3 into 10 की power 8 metre per second divided by frequency जो हमने अभी अभी कैलकुलेट करी है ये वाली वैल्यू, इसको हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देंगे 6.91 into 10 की पावर -14 हर्ट्ज। अब हम इसको कैलकुलेट कर लेंगे यहाँ पे। तो हमने जब कैलकुलेट करा इसको, यहाँ पे हमारी जो वैल्यू आई है वो आई है 434 इंटू 10 की पावर -9 मीटर्स। और हमें पता है 10 की पावर -9 हम इसको क्या लिख सकते हैं, नैनोमीटर भी लिख सकते हैं, that is 434 into तो करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, that is 434 nanometres. तो ये हमारे पास क्या आया, WAVELENGTH, ये WAVELENGTH निकल गई और ये हमारे पास निकली थी that is क्या था ये, FREQUENCY, और ये थी एनर्जी। तो ये हमने कर ली कैलकुलेट। हमने देखो बहुत इजीली कैलकुलेट कर लिए। क्यों करिए इजीली कैलकुलेट, क्योंकि हमें फॉर्मूला पता था। अगर स्टूडेंट्स आपको ये याद रहेगा फॉर्मूला इन your exam तो आप बहुत जल्दी इसको सॉल्व कर पाओगे। तो आप इस पे फोकस कीजिए कि आपने फॉर्मूलेज को अच्छे से याद करना है। आप डेली बेसिस पे इनको देखोगे तो ऑटोमेटिकली आपको मेमोराइज ये होते रहेंगे। तो आप इनको गो थ्रू होते रहो डेली बेसिस पे। जहाँ पे आपको पता है कि जो फॉर्मूलाज हैं थोड़े से लेंथी हैं तो आप उनको थोड़ा थोड़ा सा डेली देखते रहो। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। अगर स्टूडेंट्स आपको इसमें कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन पे लिख के बता सकते हैं। तो अब हम मिलेंगे in our next video with our new topic. तब तक के लिए स्टूडेंट्स आप अपना ध्यान रखिए। Okay students, bye bye.